प्रवुरामलला के भव्य, दिव्य और नब्यधा में बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई 500 वर्सों के लंबे अंतराल के अपरांथ आज के इस चर्चिर प्रतिक्षित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्यों ये ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना है मन भावुक है, भाव विबोर है, भाव विवल है, निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज सेत्यासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जनभूमी की ओर आ रहा है हर मन में राम नाम है, हर आख हर सोर संतोस के आशू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है, रोम रोम में राम रमे है, पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है, हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन, रागो राम लला, हमारे हिर्दय के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगासन पर विराज रहे हैं आज हर राम भक्त के हिर्दय में प्रसंता है, गर्व है और संतोस के भाव हैं आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी, भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दी बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधुरी कामला लिए, इस धराधाम से साकेद धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संघर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जन्भू में संभवत्व विश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्तली पर मंदिर निर्मान के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने, जाति पाती, विचार दर्सन, उपासना पद्धतिसें उपर उटकरके रामकाज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वासुप आउसर आ ही गया जब कोटी कोटी आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा प्रफुलित है इस बात से कि मंदिर वही बना है जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्ध के लिए हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंदर मोधी जी का हिरदै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई मिलही राम सगुन सुब होई अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्विधान से रामलला के बाल विग्रह के प्रांट प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने है अलौकिक छवी है हमारे प्रभु की बिल्कुल वेसे ही जैसे तुलसी दास जी ने कहा कि नवा कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम धन्य है वसिल्पी जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है बिचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच मुझे पूज संतों और अपनी गुरु परंपरा का पूर्णे स्मरण हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीम संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में अपनी आहुति दे चुकी है उनकी पावन इस मिर्थियों को मैं यहां पर कोटी कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धुवा है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे है और उससे भी बड़भागी हैं वो जिनोंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिद होती रही चोटिल होती रही किन्तुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखिए पुरी दुनिया अयोध्या के वैभाव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने कौतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभा उतर आया है दिख रहा है या धर्मणगरी विष्व की सांस्कृतिक राजद्धानी के रोप में प्रतिष्थित हो रही है पुरा विष्व दिब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्व योध्या का साखसाथ कार कर रहा है आज जिस सुन्योची तियम तीब्रकति से योध्यापुरी का विकास हो रहा है वह प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सकते और दूर दरिस्ता के बिना संभव नहीं था कुछ वर से पहले एक कल्पना से परे था कि योध्याँ में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या सुगम्य अयोध्या दिव्य अयोध्या और भब्य अयोध्या की रूपे पुन्रद्धार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी नया घाट गुपतार घाट ब्रह्मकुंड, भरतकुंड, सूरजकुंड, विभिन्न कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रखरखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेण प्रम्परा की कल्चर में पिंक कराई जा रही है राम बन्गमन पतपर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भौश्यकी जरुपतों को देखते वे आधनिक पैमाने के अनसार सभी नगरिये सुब्धाएं भी विक्सित हो रही है इस मौक सदाइनी नगरी को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पैणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रेटकों सोधार्तियों जिग्यास्चियों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और से अग्रसर किया जा रहा है ये एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है ये उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन मेंगिकार किया गया है ये लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है अयोत्या का दिव्य दिपोट्सो नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और सिर्दाम अल्ळा की प्रान्प्रतिष्टा का समारो बारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को संब्रस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है सिराम जन्भुई मंदिर की अस्थापना भारत की सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुष्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सिर्रामलिला विग्रह की प्रांट प्रतिष्ठा राश्टि गौरव का एक एथ्यासिक आउसर है निस्चिंत रहिए प्रवराम की किरपा से अब कोई अयोध्या की परिकरमा कोई बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़ गड़ा हट नहीं होगी करफियों नहीं लगेगा अब तो यहां दिपोटसो रामोटसो और यहां की गलियों में सिर्राम नाम संकृतन से यहाँ की गलियां गुझाए मानोंगी क्योंकि आवदपुरी का मैं राम लला का विराज़ना रामराज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है रामराज्य बैठे तिरलो का हरसित भएगए सब सोका रामराज्य भेदभाव रहीत समरत समाज का दियो तक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों, बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जन्भुमी मंदिर के सुपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों, अभियन्ताओं, सिल्पियों और सिर्राम जन्भुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादी कारियों को हिर्दै से धन्यबाद, पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एथियासिक पूर्ण घड़ी की बधाई आदरिये प्रधान मंत्री जी, आदरिये सरसंग चालक जी, माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महान भावों का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरवजों ने लिया था, उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चड़ों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देशवास्यों को आज के स्रामत्सों के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बाणी को बिराम देता हूँ, जैजै सीताराम हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दवाई